तो दोस्तों ये आप देख रहे हैं new Hyundai Grand i10 Nios जो अभी 2023 में लॉन्च हुई है। ये टॉप मॉडल एस्टा मैनुअल आप देख रहे हैं। इसकी एक्स शोरूम प्राइस है सात लाख बानबे हज़ार सात सौ रुपये। आइए अब देखते हैं ग्रैंड i10 का डिटेल्ड रिव्यू। ये हेलोजन बल्ब के साथ प्रोजेक्टर मिल रहा है। यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर मिलता है, उसके नीचे आपको डीआरएल्स मिल जाती हैं। और ये है इसका फ्रंट लुक। पहले से अब स्पोर्टी फील आ रहा है, चौड़ाई ज़्यादा लग रही रीजन है इसका बम्पर का डिज़ाइन चेंज हो चुका है। और ये देखो आप, पहले जो लोगो होता था वो क्रोम में मिलता था और अब आपको सैटन फिनिश के साथ मिल रहा है लोगो। और इस तरह से ये दिखता है फ्रंट का लुक, मस्त। आ जाइए देखते हैं साइड का प्रोफाइल। तो ऐसा दिखता है साइड का व्यू। अलॉय व्हील्स चेंज हो चुके हैं। ये टॉप मॉडल एस्टा आप देख रहे हैं। आपको डोर पर क्रोम हैंडल बार मिल जाते हैं। इसके टायर साइज़ की बात करें तो आपको इसमें एक सौ पचहत्तर साठ आर पंद्रह का टायर मिलता है। और ये हो गया इसका ओवरऑल साइड व्यू। ऐसे दिखते हैं O R V M turn indicator के साथ। और ये क्रोम डोर हैंडल और ये जी आई टेन की बैजिंग, रूफ रेल्स मिल जाते हैं आपको ऊपर। और इसके व्हील बेस की बात करें तो आपको इसमें चौबीस सौ पचास एम एम का व्हील बेस मिल जाता है और एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है आपको। और अब आपको इसमें हिल असिस्ट कंट्रोल देखने को मिल जाता है। आइए आप देखते हैं इसका रियर का व्यू। तो ऐसा दिखता है रियर का व्यू। इसमें आपको ये जॉइंट लाइट नहीं मिल रही है, ये सिर्फ डिज़ाइन का है, ये लाइट्स जलती नहीं है। आप चाहें तो आफ्टर मार्केट लाइट लगवा सकते हैं इसमें, करोल बाग से लग जाती हैं लाइट क्रेटा के जैसे। और ये हो गया इसका वाइपर, डिफॉगर और साथ में एंटीना,
और ये छोटा सा स्पॉइलर है।
Integrated high mount stop lamp मिल जाता है आपको इसमें, ऊपर साथ में एंटीना। तो ये है पूरा का पूरा रियर लुक, ग्रैंड i10 की बैजिंग। और अब आपको इसमें सैटन फिनिश मिलती है, हुंडई का लोगो सैटन फिनिश के साथ कैमरा, और ये एस्टा टॉप मॉडल की बैजिंग। और बाकी यहाँ नियोस की बैजिंग, और उसके साथ बम्पर में कोई चेंज नहीं है। और दो पॉइंट आपको मिलते हैं इसमें रियर पार्किंग सेंसर और दो रिफ्लेक्टर के साथ। आइए अब देखते हैं इसका इंटीरियर। डुअल टोन कलर में आपको इंटीरियर मिलता है इसका।
आइए इसको म्यूट कर लेते हैं वॉल्यूम को। तो भाई सबसे अच्छी चीज़ जो है लगी इसमें, अब आपको छः एयर बैग मिलते हैं, दो फ्रंट में, दो सीट के साइड में, ये देखिए, और दो side curtain air bag. Segment में पहली बार हुआ है ये चीज़। तो अब आइए देखते हैं। तो डोर आपको डुअल टोन कलर में मिल रहा है, ऐसा कुछ। ये हो गए पावर विंडो के स्विचेस। ड्राइवर साइड आपको ऑटो अप ऑटो डाउन का स्विच मिलेगा। ये हो गए ओ आर वी एम के controls, adjustable dual tone panel आपको मिलता है यहाँ पे। ऐसा दिखता है इंटीरियर। और सीटिंग का एडजस्टमेंट है हाइट एडजस्टमेंट के साथ। आप दोनों सीट कलर मैच कर रही हैं, डुअल टोन इंटीरियर। सीट का अंदर थाई सपोर्ट बढ़िया है, बिल्कुल वैसे ही। आगे के हेडरेस्ट फिक्स हैं पहले के जैसे, पीछे के हेडरेस्ट एडजस्टेबल हैं, टॉप मॉडल है इसीलिए। आइए अब बैठ कर देखते हैं इसका स्टीयरिंग। क्या बात है, आपको इसमें पूरा का पूरा लेदर रैप मिल जाता है। ये नीचे सैटन फिनिश और बीच में एयर बैग। और अब आपको यहाँ क्रूज कंट्रोल भी मिलता है, पहले नहीं मिलता था, अब आपको मिल रहा है क्रूज कंट्रोल। तो ऐसा दिखता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। अब आपको क्रेटा के नीचे वेरिएंट्स के जैसा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल रहा है। कारण है इसका कि अब आपको इसमें T P M S monitoring system मिल जा रहा है। अब जैसे गाड़ी चलेगी आपको पता चल जाएगा कि कितनी टायर्स में हवा है। और ये हो गया टैको, ये हो गया स्पीडो, और ये छोटी-छोटी ये टेम्परेचर का और ये फ्यूल का। और बाकी आपको डिस्प्ले वैसे ही मिल रही है, बाकी एवरेज माइलेज, प्रेशर के मॉनिटरिंग सिस्टम। आइए एडजस्टमेंट चेक करते हैं। टिल्ट है, टेलीस्कोपिंग नहीं है, आपको टिल्ट स्टीयरिंग। और आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प मिल जाते हैं। और ये वाइपर्स के कंट्रोल फ्रंट और रियर के। ऐसा दिखता है स्टीयरिंग। और यहाँ आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप का स्विच मिल जाता है। और ये ट्रैक्शन के कंट्रोल और ये हेडलैम्प लेवलर के कंट्रोल। और नीचे आपको यहाँ मिल जाता है डेड पैडल और ए बी सी पैडल्स। और ये मैनुअल है और ऑटोमेटिक भी आती है इसके साथ, बहुत बढ़िया। ऐसा दिखता है इंफोटेनमेंट सिस्टम। आठ इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिल जाता है इसमें। इसमें आपको मिल जाता है एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले और पहले की तरह चार स्पीकर के साथ मिलता है इंफोटेनमेंट सिस्टम। और इसके नीचे आपको हैजर्ड लाइट का स्विच मिल जाता है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी के स्विचेस। और यहाँ आपको अब वायरलेस चार्जिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको टाइप सी का केबल मिल जाता है चार्जिंग के लिए। पाँच स्पीड का गियर बॉक्स है। आइए रिवर्स करके कैमरा का व्यू देखते हैं। ऐसा दिखता है कैमरा का व्यू।
ये दो कप होल्डर्स, हैंड ब्रेक, थोड़ी स्पेस, आर्म रेस्ट अब नहीं मिलता है इसमें आपको। Hand brake, I R V M manually adjustable है। और यहाँ आपको मिल जाता है टिकट होल्डर, माइक और ये पैसेंजर साइड वैनिटी मिरर। ये थोड़ी सी स्पेस मोबाइल रखने के लिए, अपने सामान रखने के लिए। नीचे कोल्ड ग्लव बॉक्स मिल जाता है अब आपको इसमें। तो ऐसा दिखता है पूरा इंटीरियर। आपको अभी चाबी नहीं दिखाई, तो ऐसी दिखती है चाबी। तीन स्विचेस मिल जाते हैं आपको इसमें, डोर लॉक, अनलॉक और टेल गेट ओपनिंग का। और देखें अब रियर का कैबिन देखते हैं। और ये पावर विंडो के स्विच, थोड़ी space, water bottle holder, speaker. बाकी सीट बिल्कुल सेम है, अच्छी लगती थी, अब भी अच्छी लगती है, कंफर्ट भी अच्छा है। अब आ जाइए यहाँ पर आपको दो एसी वेंट्स मिलते हैं और नीचे ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिलता है और आपको एक लैंप लाइट मिलती है, पार्सल ट्रे, एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिलते हैं, अंडर थाई सपोर्ट भी बढ़िया। और आइए ओपन करते हैं बोनट और देखते हैं इसका इंजन। ये रहा इंजन के वन पॉइंट टू, मतलब आपको इसमें 1200 सीसी इंजन, फोर सिलेंडर रिफाइंड इंजन मिलता है। और पावर की बात करें तो आपको इसमें 82 83 बीएचपी के अराउंड, और टॉर्क की बात करें तो आपको इसमें 113 एनएम का टॉर्क मिलता है। तो ये था new Hyundai Grand i10 Nios का डिटेल रिव्यू। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए शुभ मोटो व्लॉग चैनल को फॉलो करें।